हलो फ्रेंड आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारूं की कैसे आप अपने Vivo Y56 Android मॉयल फोन में आप जो है स्वाइप लोक रिमूव कैसे कर सकते हैं अपने मॉयल फोन से ठीक है और ये स्वाइप लोक रिमूव वोने के बाद आपके मॉयल फोन की सेटिंग कैसे काम प्राम करती है आज किस वीडियो में मैं आपको डीटेयल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले था आपको अपने Vivo फोन में सेटिंग पेज आपको ऑपन करना है ठीक है सेटिंग पेज को ऋपन कर लीजिए सेटि स्क्रीन लॉक पर स्वाइब करने के लिए आपको सबसे उपर फर्स्ट ऑप्षन सेलेक्ट करने हैं नौन पर स्वाइब कीजिए तो आपका स्क्रीन लॉक के नीचे नौन लिखा हुआ जाएगा यानि कि आपका इस तरीके से अब मैं आपको यह भी बता देता हूं कि कैसे आप इस स्वाइब लोक की रिमूव होने के बाद आपको इस पीच में कोई भी स्वाइब लगा दिखाई नहीं देगा तो इस सेटिंग इस तरीके से काम करेगी आपकी मुआल फून की स्क्रीन को आफ करेंगे इस तरीके से फि एक shortcut तरीका बता देता हूँ, आपके phone में, इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है, setting page में आपको सबसे उपर इस search icon आपको select करना है, यहाँ पर आपको search bar में type करना है, screen lock, screen lock type करेंगे तो आपको नीचे यह option शो हो जाएगा, यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना ह कि जब भी आप search bar में setting का name आप type करेंगे, तो आपको उपर की search bar में spelling mistake नहीं करनी है, अगर आप spelling mistake करेंगे तो आपको नीचे option दिखाई नहीं देगा, इस बात का ध्यान रखना है, तो आप चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते है, आपको screen lock करना है, यह वाला option select करना है, जिसके नीचे setting security लिखाऊगा, यह वाला option select करना है, इससे क्या होगा, आपका mobile phone आपको directly setting page में लेकर आजागा और इस setting को highlight करेगा, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया, इस setting को ढूंडनेगा,